हाँ, सभी को जे श्री कृष्णा, राधे-राधे कृष्ण जन्माष्ट में कि आप सभी को हार्दी शुपकाम नाइ और सभी का मतलब की रिट के इंदर सेलेक्शन हो, जिसने भी BSTC की है, रिट लेवल फरस्ट में सभी का सेलेक्शन हो, नो किल लगे संपूर्ण जानकरी कौन सा सब्जेट कितने नमर का रहा है कौन सा टोपिक का रहा है सब कुछ डीटेल में इसलिए क्या करना है एक पेन ले लो हाथ में रजिस्ट्रिया खाली पेज ले लो उन तीन चाहर दो पेज यह तीन पेज भरेंगे उन पेज में लाइन वाइज उता कि अपने स्टेडी टेबल के सामने चिपकाना है क्या का मैंने उसको चिपकाना है सामने पता रहे क्योंकि स्लेबस हमेशा किसी भी एक्जाम की तेहरी करने से पहले आपको पूरा स्लेबस कंटस्ट होना चाहिए यह पहला उसूल बना लो जिंदगी में कोई सी भी एक्जा पहले मैं आपको थोड़ी बैसिक जानकारी देता हूँ कि जो रिट लेवल फर्स्ट है इसका जो एक्जाम होगा भाई आप BSTC पास हो गए आपको कोलेज मिल गया कोलेज मिलने के बाद में आप दो साल की BSTC हो जाएगी तुरंत वेकेंसी आईगी रिट की और आपकी नौकरी सरकारी पकी ये बात ता है उस पर में वीडियो बना चुका उसको भी हम पिन कर देंगे कैसे हैसाब सिस्टम था लेकिन आज अपन जानेंगे कि आता है क्या है पूरी बास समझ लो आपका एक्जाम होगा 300 अंकों का कितना होगा 300 अंक आपके 300 मार्क्स का पेपर होगा उसमें राजस्तान जीके का वेटेज है 180 अंक अब आप समझ सकते हो 180 मार्क्स राजस्तान अब वो मतलब वो दो पार्टिशम है वैसे लेकिन राजस्तान अवरोल अपन 180 नमरू का पन वेटेज है 300 में से अब कैसे क्या आप लेख लेते हैं एक तो राजस्तान मैंना आपको दो तरह से राजस्तान लिखा है एक राजस्तान जिसके अंदर राजस्तान बुगोल है राजस्तान इतियास हैं मतलब आर्टेन कल्चर संसकरती है और राजस्तानी भाशा इन तीनु को मिला के पूरी बास समझना राजस्तान में भी राजस्तान जोग्रोफी राजस्तान आर्टेन कल्चर राजस्तानी इन तीलों को मिलाके आपके जो में 100 नमबर का ये राजस्तान है ठीक है यहाँ पर और फिर मैं आगे बात करता हूँ राजस्तान ये दूसर राजस्तान की है तो वही राजस्तान जी की इसमें क्या है राजस्तान का सामानिक ज्यान शेक्षिनिक प्रिदर्शे आर्टी जो न जोटा मोटी इमेज बननी चाहिए एक पहला पेज आपको इससा थेयर करना है। सोच लो 300 में से टीक है अब मेरी बात सुनो इसके बाद में विद्याले विशे विद्याले विशे इसमें संस्क्रित नहीं होती है क्योंकि पांची तक टीचर बनते हैं हिंदी और हिंदी की शिक्षित को मैंने साफ लिखा है हिंदी एंगलिश गनित विज्ञान और सामाजि लेगे क्षिक्षन विद्याउड चल्ट के बना दूगा ल包शल लेकिन जिन्दगी सफल ऐसे बना देएंगे गणित श्राट विज्ञान और सामाजिक अध्यान की श्रिक्षन विद्याउड कुल मिला जो नमरीं आपके होगी हिंदी विशे-जिसमें संद्धी समासा भी ले लेंगे क्या क्या हो यह तो मोटर मोटर इमेज इसमें हिंदी दस नमर किये और शिक्षन विदियंग्लिएं आप नमर की मतलब 18 नमर का एक जोड़ा है यह 18 188 पान नबे 18590 होता है तो यह 18 तरब नमर के जोड़े कि अपने हैं English 10 की स्रेक्ष्चन विधी English की प्रोपर त्वी नहीं यह कि अपर है यह आपकी टीचिंग साइक लोजी मातर भी इस नमर की इतनी इजी इतनी इजी है पांसार टॉपिक है यूँ ही कर देंगे मतलब यूँ वन शॉट बिलकुल शिक्ष्ण मुना विग्यान जो है वेरी जी बीस में से बीस आइंगे लिक्वारान मेरे से क्योंकि बीएस चीज़ी अलग थी उस मतलब बैसिक चीज़े कुछ भी आ जा लाकर देख लो 30, 30, 90, 120, 120, 100, 60 होगे 300 नमर ये 300 नमर का आपकी मामला है अब मेरी बास समझना अब में अभी तो मैं मोटा मोटी इमेज बनाई जो आपको शाहिद एक पेज में आगी होई सारी सारी बात है अब अपन क्या लेंगे पूरी बास समझो अब अपन लेने वाले सब कुछ त्यार करेंगे बाई जिनता क्यों करते हो पहली बात आपका एक्जाम कौन करवाएगा तो आपका एक्जाम करवाएगा राजस्थान करमचारी चाइन बॉर्ड जैपुर ठीक है राजस्थान करमचारी चाइन बॉर्ड जिसका है एड़ ऑफिस जैपुर में है यह आपके एक्जाम करवाएगा ठीक है ओके परिक्षा 300 अंकूंगी होगी परिक्षा के लिए मात्र एक ही पेपर होगा ऐसा नहीं या लगले फिर एक पेपर होगा जैसे आपके भी एच जिसे कह वाता न वह वैसे ही धाई गंटे का समय दिया जाएगा दो गंटे 30 मिनट यानि क्योंगी के सकते हैं कि एक सो पक्यास मिनट आपको मिलेंगे और क्योशन भी एक stårपचास है क्या तो मतलब हर क्योशन में होंगे option वारे होंगे बिल्कुल no doubt कोई दिकत नहीं है उत्रों का मुल्यांग का negative marking है क्या बिल्कुल है नकारातम कांकन बिल्कुल है कितना तो ध्यान रखें एक तीहाई one third one third का मतलब समझ गये क्या एक तीहाई का मतलब है अगर तीन क्योशन आपने लगातार गलत कर दिये तो इसा मानलों इसके बतले में एक क्योशन सही जो था ना वह भी खट गया एक साथ चार खत्म समझ में आगे one third भी बर दिया और उसी दाइन में सी बर दिया तो भी गलती माना जाएगा उसके नेगेटिव मार्किंग को इसके नमर कटेंगे यह द्यान रखना ठीक है तो गलत का यह अंदाजा क्या होगा या तो आपने उत्तर गलत दिया हो या पर ओमार शिट में दो गोले बर दिये त अभी वापस बता देता हूं यह सो नमर का मामला मैंने आपको दिखाए था यहां पर यह देखो यह यह सो नमर यह सो नमर अब इसकी एक एक नस्च शेक करते हैं इसकी इसकी आओ इदर तीनों की शेक करते हैं सबसे पहले आईए सबसे पहले राजस्तान का भुगोल यह न ना कि नमेर एक राजस्तान का भूगोल दूर्सर राजस्तान का और तीरा सिरा सिर्फ ये तीन थे अच्छी सो नमर के बिलकुल विल्कुल है राजस्तान की लगव ह hidden राजस्तान लगाई यह and śau भोगोलिक सवरूप बोल दो चाहे राजस्तान का भोतिक सवरूप ठीक है ना बहुत गजब का कौन सा जिला कहां पर है किसकी सिमा किसे लगती है बिलकुल न्यू तरीके से पढ़ाऊंगा एकदम न्यू क्योंकि चेंज हो गया राजस्तान का मानसून तंतर भी आ रहा है जल है नेडिंग होती है कि अपवात अंतर में क्या अपवात अंतर में जीलें नदियां और बांध ठीक है ना ओके तीनों पढ़ने पढ़ने पढ़ेंगे जीलें नदियां बांध आप चाहो तो अलगले लिग लो बने ऐसे जीलें नदियां और बांध तीन लाइनों में मिर्द राजस्तान के परमुप फस्लें कुहीं कौन Kसी इस है लोज़ फ्रेटलिप्सक्राइब सिखने से impacting होगे तक की सब्सक्राइnınion का है यह पने पढ़ने वाले हैं लिटर्सीा एंस यह वाले आज़ने है फिर ध्यान रखना इसको आर्ट एन कल्चर में जंजातियों को ना शामिल करके जोग्रोफि में किया है इसका मतलब यह क्या पेहनते हैं क्या खाते हैं वो नहीं यह किस इलाके में वो जोग्रोफि के रेफरेंस एकनोमिक स्टाइप तो अलग तरीके से पढ़ा हूँ इसको राजस्तान की जंजातियां जंजातियों क्यात्र कौन कौन सा है राजस्तान भुगोल के अंदर यह भी है फिर धातूर एधातिम मैंनो मा खनीज क Kubernetes के में इसमें मेटल, नॉन मेटलिक, पूरी पेस्टी कर लेंगे, खनीज भी है, और उर्जा संसादन, बिल्कुल उर्जा संसादन में कौन-कौन सी, परंपरागत और गेरपस, दो ये, परंपरागत और गेरपरागत, ये उर्जा अच्छे से पढ़नी है, पर ये टन, राजस्तान परेट का, ठीक है, तो राजस्तान जोग्रोफी कम्प्लिट, अब बात करने राजस्तान आर्ट इन कल्चर की, क्योंकि तीनों को मिला की सो नमबर है, अब कोई फिक्स नहीं है कि कि ये कितने गाएगा, तीनों को मिला की सो का मतलब है, कि अभी बता दूँ, रावन फिक्र में चा का आर्ट इन कल्चर, अगर अपन आर्ट इन कल्चर की बात करें, आर्ट इन कल्चर में क्या किया रहा है, सबसे बेस्ट एक तो वही है राप प्राचिन सब बेता है, मतलब लगबग लगबग आपकर नोटिस करेंगे, तो CET हुबहू रीट फस्ट, हुबहू लडिसी, आर्ट वार, तो सेम इसलिए बस है, वही तो मैं कहा है, थोड़ा बहुत कोई दो चार टॉपिक इदर दुरूए है, बाकि वही है, राजस्तान की प्राचिन सब बेता हैं, काली बंगा, जो CET में भी सेर्म कुसे हम चार है, काली बंगा, आहड, गनेश्वर, पांच होगी यह एज़टीज हुबो CET, राजस्तान की महत्वण यह तियासी गटना है, परमुग राजवन्ष, यानि की मुगल, मेवाड, मारवाड, भरतपूर्थ, पुरा जात राजवन्ष, सबी के सबी वन्ष अपन पढ़ेंगे, चोहान, अजमेर के चोहान, रंथामों के चोहान उसमें सिर्फ कीले और इसमारक पढ़ना है, समझ में आ गए क्या? आ गए, राजस्तान के मेले पढ़ना है, राजस्तान के त्योहार पढ़ने है, राजस्तान के लोग देवता पढ़ने है, असुरी लोग कला, लोग कला का मतलब हस्त कला वो पूरी चेतर कला वो आ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ये छे टोपिक अलगल इलो उपर नीचे लाइन हो लिखना, मेले, त्योहार, हस्तकला, चितरगला, लोग संगीत, लोग नाइटे, लोग नरते, छे साथ टोपिक होगे, ठीक है, ओके, राजस्थान की पारंपरिक, सो राजस्थान की सांस करतिक परंपरा हैं, विरासत, ये भी खेर, वोई है, गड़ों के दुर्गों के बारे में, वो अपने लिख नहीं है, मैं बता दूँगा, फिर, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन, परमुक संत हैं, लोग नेटा, कहने का मतलब है, कौन-कौन जे धार्मिक आंदोलन का मत मतलब होगे, पूरे संत संपर्दाए, बस, ये इसका मतलब है, संत और संपर्दाए, और लोग देवता, लोग देवता भी है, और संत संपर्दाए भी है, बस, ये है, ठीक है, ये धार्मिक आंदोलन का मतलब क्या होगे, इसके अंदर क्या-क्या पढ़ना है, परमुक संत समपर्दाय और लोग देवत्ता जिसमने लोग देवियां भी शामिल होती ही लोग देवत्ता ले एक साथ ही हो सब कुछ पढ़ना है अपन को अब राजस्तान के मेटवण एतियासी के इस्तर कौन कौन से एतियासी के चाहिए फोर्ट और चाहिए मंदिर हो कोई से अलग से पढ़ाई जाता है बिल्कुल परमुक वेक्तित हुए कौन-कौन से हमारे प्रसित वेक्ति वेजिन क्या क्या काओं बिल्कुल वेरी इजी आभूशन वस्तरें आभूशन वेरी गुड चित्रकलार हस्त शिल्प वैस्त यहां पर भी लोकला में आ गया लेकिन यहां अपर लोकला अलग से पढ़ा लेंगे तो कोई दिकत नहीं है अब लेक्ष लेना के बारी ठीक है अठारह सतावन की करांती है इसके अंदर ठीक और जनजाती का अंदुलन और किसान दोनु है यह आगे आर्टेन कल्चर में मतलब जनजाती पूरी है जोग्रोफी वाली जन फिर राजस्तान की जनजाती अंदुलन नमर दो और राजस्तान की किसान दोन नमर तीन ऐसे तोड़ना अलग तोड़ना ठीक है बैस्ट होगा और फिर परजामन ला अंदुलन नमर चार और एककरन यह सारे टोपिक होगे वो का वो सीटी राजस्तान का एककरन आप लेकिन सब कुछ है सब कुछ ठीक है अब है राजस्तानी भाषा यह 10-20 के बीच माती कोई ज्यादा नहीं आएगी ज्यादा वेटेज उनीका है सो नमर का जो मामला है ना लगबग चांस है कि 45 का ही आ जाए पैंतालिस का यह जाए दस एक नमर का जोगार मेरे साब सब्सक्राइब लग रहा है पिछले साल एक पैपरम उठा के देखे तो 10-12 नमर का वेटेज है लेकिन एक नमर भी वेरी इंपोर्डेंट है गोर्मेंट न इस तो उनका क्या क्या साहिती वह एज़ी डॉपिक है मेरे साबसे चार कलास की बात है वस तीन चाह गंटे का मैटीरियल लाप पूरे यह और यह तक यह इस असी का यह आप इस में चार चीज़े हैं ये तीनू दे चुका में राश्तान का सामाने ग्यान शेक्षिक प्रदर्शे रटेट और सामाजिक विशे आईए चारूं का हिसाब दे देता हूं चारूं देखिये सबसे राश्तान का सामाने ग्यान ये अपन जो एक सीरी चला रही है ना बहुत गजब की तो इसमें चार सब्जेक्ट है गुल मिला के नंबर तौसी है राजस्तान के परतीक चिन राजस्तान में राजस्तान सरकार की फ्लेक्शिप योजना एं राजस्तान के परमुख धार्मी कि स्थल कौन कोन से दरगाए हो चाहि मंदिरों हो सब परमुख खिलाडी प्रसिद quality is like और राजस्तान में जन्द कल्यानकारी कोई कोई से योज नहीं है ठीक है जन्द कल्यानकारी योज नहीं दिगी होगा मेरे साब सारा तो यह चीज आपको एक तो यह नमर हो गया चलो पूरा बात करते हैं शेक्षिक प्रिदर्श्य की आई आगे यह शेक्षिक प्रिदर् है वाज राजस्तान के पूरी पूरी पश्डी ने करनों और यह नवाचार कैंद रही राजस्तान सरकार की विद्धार्ती कि लांगा ने उसे योजने प्रुश्कार दिये जाते हैं वेरी इजी चार्टोपिक इसमें है यह कै तीसरा है निश्चुल के अनिवारिये बाल शिक्षा का अधिकार अधिकार आर्टी दिनियम या आर्टी एक्ट राइट टू राइट टू एजुकेशन आर्टी फुल्पम क्या होती है राइट टू एजुकेशन है शिक्षा का अधिकार है यह 100% क्योशन दो तीन आते हैं लेकिन बहुत गजब का वन शोट में उने वाला है निश्चुल के अनिवारी बाल शिक्षा अधिकार 2009 दिनियम जो है उसके क्या-क्या प्रावदान थे और क्या-क्रेंड भी दोनों उ समझ में आगए गजब की सिस्टम है बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं अब राजस्तानी सामसारी सामे की विशे यह तीन तेन ना एक तो चार थे अब यह चोटा देख लेते हैं यह वाला सामे की विशे में क्या है राजस्तान की समसामे गटनाई मतलब यह करंट है यह तो तो प्लस असी एक तो चुका हूं अब बात करते हैं हिंदी की हिंदी में क्या आएगा हिंदी में आपके देखो संग्या शब्द बेद कोई कुछ नहीं होता है शब्द बेद में जो आने वाली चीज़े हो है संग्या आप हेटिंग लिगने है हिंदी और उसमें नमर एक लिको संग्या नमर दो लिको सर्व प्लस में प्लस ए मिलके ऐसा वाला मतलब यह शब्द रुपांतरण बता दूंगा चिंदा मत करो बहुत एज़ी है उसके बाद में शब्द शुद्धी मुहावरे लोको दिया बस यह हिंदी है दस नमर की ठीक है यह हिंदी स्कुर्प दस नमर की जो मैंने पहले ही बता दी सिक्षण अभिरूच्धय है इंगे है यह है आपके शिक्षन अभिरूची यह क्या है बदीजे करो द्यांग है का बहुत है इसे ही एक जोडळा हैं आपके English का English में निवर एक लगाओ आर्टिकल आरहे हैं, tens आरहे हैं, जंडे गाड़े थे ना वो के वो जंडे वापस गाड़ेंगे वोई का मतलब पैसी वोई है यह पैसी वोई है ठीक है एक्टिव पैसी होता है न वो है नरेशन का मतलब डाइरेक्ट इंडाइरेक्ट है डाइरेक्ट इंडाइरेक्ट नरेशन का मतलब क्या होता है डाइरेक् वब हो जाएगी आपकी और one word substitution हो जाएगा यह आपको विशेश तोर पर ध्यान लखना है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब मैं बात करता हूँ English की restriction विदियों की तो इसमे principle of teaching English principle यह English की restriction विदिया है मतलब English में study आप कैसे करा होगे तो principles of teaching English फिर बहुत easy इसमें मुझे लगतो रहा है कि मैं 2-3 इस सब की वैसे जुरूत भी नहीं है 2-3 गंटे का मट्रीर ऐसा दूँगा English का जिंदी सफल मतलब यह 18 नमर तो English के आपके मेरे साब से 5-6 गंटे में हो जाएगी बस इतना इमामला है ठीक है community sorry communicative English language teaching कैसे community करोगे बच्चों को very easy आता है methods क्या क्या रहेंगी methods of teaching English और difficulties मतलब सेम वह ही है जो हिंदी में कट रहें आती है इसमें भी difficulties आती है तो difficult in learning English role of home language multi multilingualism भाई अपन mother language mother tongue अलग होती है school में अलग language बोलते हैं हिंदी बाशा बोलते हैं गर में वहां जाके अलग English हो तो थोड़ सा यह भी फरक पड़ता है very easy और कैसे मुल्यांगन evolution मतलब मुल्यांगन जो हिंदी में मुल्यांगन होता ता हो evolution methods of evolution और remedial teaching बस मतलब same to same जो हिंदी में लिकावा है न उप्चारात्मक निदारनात वो की वो यहां पर है सब कुछ वही है बस in English हो ठीक है very easy 18 नमर का मामला यह होगा आपके ऐसे ही आ जाती है गनित और गनित लगबग लगबग वही गनित है CT वाली बस CT से थोड़े जोजा टोपिक कम है इसमें बस यह है एक तो मैंने trigonometry नहीं है इसमें ठीक है और कोई दिकत नहीं और तो सेम ही है पुर्ण संक्या है अभाजे संक्या है और भाजे संक्या है मतलब इससे कोई easy topic नहीं हो सकता और इससे कोई basic knowledge भी नहीं हो सकता लेकिन यहां से क्योशन बह की गुणा भाग आते हैं very easy क्योंकि पांस यूतर के teacher हो आप यह सब आपको आना चाहिए लेकिन थोड़ी complicated value भी आती है कैस exam equation आता है मैं बता दूंगा ठीक है मतलब topic करेंगे पहले उसका topic वाज टेस्स भी लेंगे चिंताने करें बिन आउधार ना दश्मल से लिए मतलब points लगा की जो पड़ते है points वाले zord points वाले minus points वाला गुणा points वाला भाग बड़ा difficult होता है इसा नहीं इस नहीं है यह भी अब आज यह गुणंद खेंड करते हैं सब्सक्राइब करते हैं परतिशत्ता है लाभानी है सरलब्याज में सिंपल इंट्रेस्ट है सी आई चक्रूरती ब्याज है रेका हैं कौन है यह 90 डिग्री कैसे बनेंगे 120 कैसे बनेंगा basic knowledge 602 30 organization समत्लाकरतीयां उनके परिमा पुर्क शैतरफल है मतलब जैसे समत्लाकरतीयां लाइक इसम आपके हो जाएंगे आयथ हो जाएगा ठीक है आपका त्रिबूच हो जाएगा वर्ग हो जाएगा वरित हो जाएगा ठीक है यह सब इसमा जाते हैं बैसे के लिए समझतर वो जो बगर है सब कुछ आजाएंगे मतलब और इसकी मैं अगर बात करूँ ठोस आकरतियों कि 3D इसमें गन गना बेलन शंकुर गोला यह पांस ट्वापिक है एजर डिस मतलब यह तो दोनों मेरे साब से क्लास 19 पर हमने खूब पड़ रखें वही है गन गना क्यूब क्यूबर्ट, सिलंडर, कौन और आपका स्पेर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचों के आपको एरिया और आइतन मिला शेतरफल और आइतन है नहीं वोल्यूम और एरिया निकालना है वेर एज़ी और यह वापस गनित की विश्रिक्शन विदिया है कैसे है कि गनित आने के लिए अपन स्केल का, चांदी का, उस सबका परियोग कर सकते हैं, एजी पढ़ जाएगा, कुछ वो मुल्यांकन केसें करें, और निदरहात में और उपचारत में कौन से स्रिक्शन है, वेर एज़ी यह गनित का मामला है, हो गया, तो यह तो दस नमर की है, और आठ आगे बात करते हैं, सामानिय विज्यान, यह जनरल साइंस है, ठीक है, मैं बात करों, जनरल साइंस की, तो जनरल साइंस में भी कोई दिक्ट नहीं है, छोटा सा से लेबस है, कोई आप है, टिदे टेंथ नहीं बढ़नें, पांशी तिदा बढ़नें, इसिम्पल आएगा, आमल शार और लवन एसीड बेस और सॉल्ट वेरी इजी जो अपन क्लास नाइंट एट सा में पढ़ चुके एट में भी वह आएगा कि कौन सा अमल है कौन सा शार है कौन सा आपका लवन है उनके छोटे माटे कुछ फोमल ले वगरा इपर एजी उनके क्या क्या उपयोग है व है वह सब कौन सा परिएजी है मतलब तीस साली से एक्जांपल भी लेंगे तो यह आपको याद हो जाएगा मोशन गती जो अपन गती के तीनों समय किनों पढ़ चुके वही सारी बाते हैं बल यह उन गती के नियम क्या यह तो वापस गती और गती नियम एक साथ पढ़ ले सामानय विग्यान ठीक है ना सामानय विग्यान और जियो में श्वेशन और परिवेन कैसा होता है और जनतू में जनन इसमें इंसानों वाला जनन नहीं है जनतू में जनन है तो very easy 10 नंबर की साइनस आपके यहाँ पर आ रही है बाइलोजी में सरफ एक दो टोपिक यह है इ यह बनाएगे आपको ताकि आपको पैचान रहे इखटा मिल जाए ठीक है क्या बिल्कुल ठीक है विज्ञान के शेक्शन विदिया विज्ञान को पागम वो का हो सेम्-डु सेम क्या क्या साइक साम अगरी उप्योग सेम डिटो हिंदी-इंग्रिश-मैथ हिंदी- ठीक है सोसे स्टेडी में क्या आएगा यह भी देख लो आप सोसे स्टेडी में देखो इसमें क्या है मतलब जो अपन जो राजस्तान दिन पर जैना कख्शा छे साथ आट नो दस वाली बस वही उनमें ज्यादा आए गए राजस्तान एक परीच्छे ऐसा वन शोट तो राजस्तान ही है क्योंकि टेचर भी राजस्तान की बन रहे हो तो राजस्तान कितना बड़ा वेटेज है अब आप समस्क्ते हो कि जो शाम को जो एतियासी की चला रखी है अपने यूनिक उससे कितुना बड़ा आपका फाइदा होने वाले क्योंकि उसमें शिर्प प्रिचे यह राजस्तान का ब्यामला है थोड़ा मुगल एंपारी पढ़ना पड़ेगा मुगल सामराजी मोटा मोटी तीन चार आजा है फैमस बस ज्यादा नहीं वापस राजस्तान की अर्थ वेगुस्ता परत्वी के परमुष्टल रूप कौन कौन से स्ट्रक्चर कौन अपराजस्तान की तो वैसे सीटीम पढ़ें पर रहें पर राजस्तान की थीन पड़े टॉपिक तो लोग परशाषन है यह पूबिक एड्मिस्टरेशन लोग परशाषन ठीक है पब्लिक administration का मतलब है लोग परशाशन ये भी important topic है easy है कर लेंगे एक ये रहा राजस्तान का सभीदान निर्मान में योगदान तो मतलब लगबग राजस्तान ही है इसमें कोई मामूली भारते सभीदान थोड़ सा देखना है जो अपन पॉलिटी वैसे हैं पढ़ लेंगे य है यह देख लो चाहिए एक यह देख दो और तीन मतलब छोटे मोड़े कोई topic बाहर है वैसे लगबग इनको ना भी पढ़ोगे रास्तान पढ़ लोगे ना तो अपना दस नमर मतलब आठ नमर तो वैसे ही पक्के है अब यह वापस स्रिक्शन विदियां किसकी सामाजी के सिक्षन आचा हो सकती है और सामाजी समय को समझै प्रयावजित क्या क्या परक्ति ना मोटें सात्मके शिक्षन तो दस प्लस आठ स्क्षन होगे ठारा बिल्कुल अब देखो यह साइकलोजी ठीक है यह आपकी साइकलोजी है और साइकलोजी की मैं बात करूं इसमें शैक्षनिंग मनोग्याने टीचिंग साइकलोजी सो बोला जाता है इसमें वेरी इजी है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए आपकी बेशिक चीटिस नहीं है इसमें टॉपिक फिक्स है और जिसमें टॉपिक फिक्स है उसके तो अपना महारतीय नस नस चेक्क कर लेंगे अब ये सबते है तो पढ़े तो क्या प़ढ़े और बिलकुल basic paper आया था मैंने वैसे याभ आपक करें ब्रविकास कार्थ बाल विकास के सिद्धान तो बाल विकास को परवायुद करने वCollinit कारक कि पिर बुद्धी लभी एक क्या संकिल पन पन पर अधि अधिगम का अर्थ हैं अधिगम को परवाइद करने वाले कारक अधिगम मतलब स्टड़ी और अधिगम के विबिन सिद्धान्त और अधिगम के यह तीनों एक ही जैसे टॉपिक है एक एक शौट में complete one अधिगम करता के परकारिश में पिछड़े विमंदित प्रतिबासाली शर्जनशील विशेश आउश्यक्तावले जो बालक होते हैं उन सब के बारे में मतलब आपको आपको पताएगी अपन हर तरह के बच्चों को बचा सकता है तो बिल्कुल पिछड़े वे बालक विमंदित बालक परतिबासाली बालक कुछ सरजनशील बालक और कुछ विशेश आउश्यक्तों वाले विद्यार थी जैसे हैं कि वो लूले लंगरे कैसे हो सकते हैं यह सारी चीज़ें इसके बच्चे होते हैं क्या-क्या उश्यक्ते होती हैं और अधिगम में कोन-कोन सी कटि नहीं आती है यहां से भी क्योशन आ जाता है कि अब प्रेयर पार्वाव क्या है और अगला है समयोजन की संकलपना तरीके समग समयोजन में अध्यापक पॉल में धालना मतलो हर बच्चे को उसी सम उसी का अकोर्डिंग धाल लेना समयोजन कर लेना इसके बारे में पढ़ने वाले हैं तो गजब की चीजे हैं बहुत इजी है यह आपके 20 नमर की जो है साइक्लोजिया रही है बस 20 मार्क्स ओके और यह टॉपिक है और लास्ट प्रवद्योगी उपकरन बोल दो चाहिए टूल्स बोल दो कौन-कौन से होते हैं सब प्रकार वेरीजी है और सूचना प्रवद्योगी क्या क्या अनुपरियोग हो है और सूचना प्रवद्योगी के सामाजिक परवहाओ बस 10 नमर का मामला 10-10 क्योशन आएंगे भाई आस 10 नमर ठीक है ना सूचना पांच क्योशन आएंगे तो वेरी इजी क्योशन दो दो नमर का है ना आपके इसलिए तो वेरी इजी ये था 300 नमर का मामला 10-100 क्योशन और 300 नमर अब बताओ कैसी लगी है हमारी मेहनत और एक भी चीज कोई पैंडिंग छोड़ी नहीं है नस नस कौन सा सब्जेक्ट में कौन सा टॉपिक आ रहा है उस सब बता दिया है कितना गंटेक टाइम है वगएरा वगएरा सब बता दिया है फिर भी कोई इन्फॉर्मेशन दूरी वैसे है नहीं कोई डाउट रहे गया तो कॉमेंट कर देना उसका को सलूशन कर देंगे आपकी फ इतना बड़ा आपको इतना बड़ा का क्या मतलब इतना बड़ा का मतलब यह है कि अपने देखो क्या क्या पड़ा अभी आपने बी एस टीशी कर ली भाई पट पेपर तो होई गया तो इसके बाद में आपको कोलेज अलोट हो जाएगा ठीक है और अब क्या होगा जो मुर हम को आफ में फाहल है कि दो साल की तो कौलेज यह तो मेरे इसाप़ से हमामला खत्म है और जिसको वाकेए주 बनना है वाके आ लेवल के सलक्शन लेना है क्लास फित वे टीचर स्थ शेकशक बनना है तो इन दो सालों में रात और दिन और कभ से आज से कब से आज से ही वो लग जाएगा कि वो कैसे लगेगा कि बाई जैसे बग समझते हो इमांदारी से कभी जाना कभी समझ गया बाद है जड़ा कहूंगा नहीं मैं आप समझ लो, मतलब लगबग 24 गंटे हैं आपके पास में, अगर मजबूरी वसका अभी कभी जाना भी पड़े, तो जा सकते हो, कोई फरक नहीं पड़ता, फिर भी आपके 20 गंटे बच जाएंगे, दिन रात अभी से करोगे, तो 2 साल आपको इस BSTC कम्प्लिट करने में आपके जाएगी, लेकिन सेलेक्शन उसी का होगा जिसके तैयारी है, यह भी ध्यान रखना, और आप यह चिंता मत करो, डेट साल में आती है, यह साल पर में आती है, तो आप अगर BSTC सेकंड ये के अंदर भी होना, तो भी फॉम भर सकते हो, यह ध्यान रखना BSTC सेकंड वाला भी रिट लेवल फरस्ट का फोर्म भर सकता है ये ध्यानक ना बस वो है कि जब तक कि उसके एक्जाम फाइनल हो जाए मार्क श्रिटे मन जाए तब तक आपके पास में इसके मार्क श्रिट आजानी चाहिए आराम से आ जाएगी क्योंकि वैसे ही वेकेंसी आएगी महीन कि BSTC भी कर रहे हैं साथ में पूरी बार समझना और BSTC के साथ में वो CET भी कर रहे हैं तो वाकिए करनी चाहिए क्योंकि CET का लगबग 80% स्लेबस आपने देख लिया होगा दोनों का क्या नाम इसका रिट लेवल फरस्ट का रिट लेवल फरस्ट का और CET का 80% जो स्लेब बस है तो इसमें golden chance क्या है अभी जो मैंने आपको कल बताए था 17 वेकेंशी का पिटारा उन 17 वेकेंशी का पिटारा के फाइदा उट सकता है कैसे हैं कि अगर अभी आपको बता है जनूरी फरवरी में CET हो जाता है टाइम पर तो आप उसमें applicable हो और वेकेंशी आएगी मही जों की जो वेकेंशी आ जाए है ना चाहिए वो आपको पटवार हो चाहिए वो आपकी वीडियो हो चाहिए हो ल्दीसी हो कोई सी वेकेंशी आँ हो बेढते ही नोकरी लग जाती है तो एक मजबूत काम हो जाएगा फिर बलें रीट लेवल की तियारी आगे हो या नव को भी फरक नहीं पड़ता, बीच में नोकरी मिल जाए चांस ले लेना चाहिए, क्योंकि ये बहुत जरूरी, स्लेबस बेसी दोनों का सेम है तो ये बड़ी गोल्डन चांस है एक डेट साल पहले नोकरी लग जाए तो और भी सबसे बढ़ी है तो ये दोनों काम आपको जरूर करना चाहिए क्योंकि अभी मैं आपको बता चुका कि CET and REIT level first चाहिए second भी मान लो भी लेए REIT level second मान लीजिए इन सब का end LDC, end पटवार, ठीक है चाहिए video, चाहिए सब इंस्पेक्ट सानदार सबी का स्लेबस लगबग लगबग 80-85% सेम है इसलिए CET तो करनी चाहिए CET की साथ में आपको automatic इनकी त्यारे हैं हो रही है तो जूट जाओ, कोई सी पड़ो सब काम की है स्लेबस जाना जरूरी है अलग-लग अपनी स्टेड टेबल सामने चिपका लो कि यह मेरे रेट लगब फर्स का स्लेबस है यह मेरे इसका क्या नाम इसका CET का स्लेबस है और जंडे गार देने इधर लगा लो LDC स्लेबस यह हर हालत में करनी है आपको यहाँ पर 100% में त्यारी कराऊंगा सारे सब्जेक्ट की तीन चार पांच में अमने बास टाइम है गजब की दिन रात एक कर देंगे और डेली क्लास आपकी होने वाली है जो भी कुछ इशूज के काम थे हमारे हम सब काम कर ली है अब डेली की एक एक क्लास मिलती रहेगी राजस्तान हाई कोर्ट का एक टोपिक मैंने कल अपलोड किया एक गंटे पलस पांच-छे मिनिट का जंडे गार दोगे ऐसा टोपिक है आप निशने में नहीं देखा इमानदारी से जाके राजस्तान पॉलिटी का रेजिस्ट अलग बनाना हर सब्जेट के राजस्तान पॉलिटी अलग आटन कल्चर अलग हिस्ट्रि अलग जोगरोफिय अलग इंडिन जोगरोफिय चेश्ट बनाइए और उसमें जाकर रेजिस्ट के नंदर पुरी हाई को पूरा का पूरा उतार लो अब कल नहीं पर्सू आपका उसका टेस्ट होनी वाला है राजस्तान हाई गौर्ड का पर्सू टेस्ट है किसमे कितना है दम देख लेंगी ठीक है न तो टॉपिक पहले कराऊंगा टॉपिक वाई टेस्ट लोगा और कोई बीगिडाउट रहे है तो कॉमेंट कर देना आपको सलूशन उसका मिल जाएगा तो यह था रिट लेवर फर्स्ट का है ठीक है क्या कि अब करण को कर तो कर अबीष भीष नहीं हो करन तो हाँ इसका तो लिए डिए लिए इस फारी साहरी का की लिए आर टी का बोला था था मैंने लिके भी तेक हम लिए लिए लिक्या ना बीच भी अटा देदाओ